तो my dear students, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपको इस चैप्टर में, ये जो चैप्टर है क्लास 3 का, क्लास 3 मैथ्स का, जो नई बुक आई है, बुक का नाम है MATHS MELA करके। ओके, इसका फर्स्ट चैप्टर का ये सेकेंड वीडियो है। चैप्टर का नाम था WHAT IS IN NAME। Okay, इसका फर्स्ट पार्ट हम कर चुके हैं। आज हम इस चैप्टर का सेकंड पार्ट करेंगे और इस चैप्टर को फिनिश करेंगे। तो आइए इस चैप्टर को समझते हैं। Let's us do. Some animals and birds got together to play a game. कुछ एनिमल्स और बर्ड्स एक साथ एक गेम खेलते हैं। They wanted to make two teams. वो दो टीम्स बनाना चाहते हैं। They decided that the captain of the first team will be the one with the longest name. तो टीम ए का कैप्टन कौन होगा? जिसका नाम सबसे बड़ा होगा, मतलब जिसके नाम में सबसे ज्यादा लेटर्स आ रहे होंगे। ठीक है, that is the one with the most letters. The captain of the second team will be the one with the shortest name. ठीक है, सेकेंड टीम का कैप्टन कौन होगा? The one with with the shortest name, मतलब जिसके नाम में सबसे कम लेटर्स आ रहे होंगे, the one with the fewest letters. तो आइए यहाँ पर ये आपको दिख रही है टीम है, टाइगर है, एलिफेंट है, डॉग है, डियर है, स्नेक है, ऑक्स है, गोट है, रैट है, लायन है, मंकी है। तो इनमें देखते हैं हर एक एनिमल के नेम में कितने लेटर्स आ रहे हैं। यहाँ मैं देख पा रहा हूँ 5 आ रहे हैं, यहाँ 3 आ रहे हैं, यहाँ पर भी 5 आ रहे हैं, यहाँ पर 4 आ रहे हैं, यहाँ पर भी 4 आ रहे हैं, इस इधर 6 आ रहे हैं, रैट में 3 आ रहे हैं, ऑक्स में 2 आ रहे हैं, यहाँ पर 4 आ रहे हैं, एलिफेंट में कितने आ रहे हैं? 4 और 5 6 7 8। ठीक है ना, तो यहाँ पर 8 लेटर्स आ रहे हैं। तो हमारी जो डिसाइड हुआ था वो क्या हुआ था, टीम ए का कैप्टन कौन बनेगा? The animal who is having longest name. ठीक है, जिसका सबसे बड़ा नाम होगा और having most letters in his name. तो फर्स्ट टीम का कैप्टन यहाँ पर हमारा डिसाइड हो गया है elephant, E L E P H A N T, elephant. Letter count कितना है? 8 है। और सेकंड टीम का कैप्टन कौन बनेगा? एनिमल हैविंग शॉर्टेस्ट नेम। तो सबसे कम लेटर्स किस में आ रहे हैं? वो आ रहे हैं हमारे ऑक्स में। इसमें कितना लेटर काउंट है? 2 लेटर्स आ रहे हैं ओनली, है ना। अब यहाँ आपसे एक चीज पूछी गई है, do you know any animal having longer name than the first team's captain? Elephant से भी अगर आप किसी ऐसे एनिमल का नाम जानते हैं जिसके नेम में 8 लेटर से भी ज्यादा आते हैं, तो आप उसका नाम मुझे बता सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उस एनिमल का नाम बताइए। Okay, now come to the next question. Who has a longer name? Discuss. My name is longer, Mahesh Kartik.
तो आपके फ्रेंड्स होंगे, ठीक है ना। तो आप अपने फ्रेंड्स में क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं कि किसके नाम में सबसे ज़्यादा लेटर हैं, ठीक है, the one who is has longest name, और किसके नाम में कम लेटर्स हैं, the one who has shortest name. तो आप ये अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं। आइए अब हम चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर। Write down the names of some of your friends in the space given below and answer the questions from A to F, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको अपने कुछ दोस्तों के नाम लिखने हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैंने लिखे जल्दी जल्दी, राम, राहुल, कुलदीप, ठीक है, नीरज, अंकुर, वैभव, सोहन, रजत, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ नाम लिखे हैं, ये मेरे फ्रेंड्स का। Suppose these are the names of my friends. Now I have to do some questions. अब मुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो मुझे करने हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इन नेम्स के नेम काउंट लिखूंगा, है ना, लेटर काउंट कितने हैं। यहाँ थ्री है, यहाँ फाइव आ रहा है, यहाँ पर सेवन आ रहा है, यहाँ पर सिक्स आ रहा है, यहाँ पर फाइव आ रहा है, यहाँ पर भी फाइव आ रहा है, फोर फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पर सेवन आ रहा है और यहाँ पर फाइव आ रहा है, ठीक है। अब आपसे पूछा गया है tick the longest name and cross the shortest name, ठीक है। इसमें लॉन्गेस्ट नेम कौन सा है, longest name I can see here there are two names having same number of letters, ठीक है ना। जैसे कि कुलदीप का देखा जाए, इसमें भी सेवन लेटर्स आ रहे हैं और वैभव के नाम में भी सेवन लेटर्स आ रहे हैं। सबसे छोटा नाम कौन है, राम, ओनली थ्री लेटर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो इसको हमें क्रॉस करना है, शॉर्टेस्ट नेम को क्रॉस करते हैं। Write the starting letter of your name. आप अपने नाम का, जो भी आपका नाम है उसका स्टार्टिंग लेटर लिखिए। जैसे मेरा नाम है ब्रजेश्वर, तो मैं उसका फर्स्ट लेटर लिखूंगा यहाँ पर B. Count all the names that have the same starting letter as your. इसमें आपको काउंट करना है कि कोई और भी नाम ऐसा है जो बी से स्टार्ट हो रहा है, तो मेरे इसमें तो कोई भी नाम नहीं है, ठीक है ना। अगर है तो आप उनको काउंट करके यहाँ लिख देंगे। Which starting letter is the most used, count the names of names that begin with it. अब कौन सा ऐसा अल्फाबेट है जो लेटर है जो उससे ज्यादा बार यूज किया गया है, जैसे आर, आर यहाँ भी यूज किया आर, तो आर, आर से तीन नाम है, ठीक है। आपसे ये पूछा गया है which starting letter is is the most used, count the names that begin with it. तो यहाँ पर आर है हमारा और इससे जो वर्ड्स बने हैं वो तीन बने हैं। Count the name with the same ending letter, ठीक है, count the names with the same ending letter. अब सेम एंडिंग लेटर, जैसे यहाँ एम है, एल है, डी है, यहाँ जे है, यहाँ आर है, यहाँ वी है, एन है, टी है, तो हमारे नाम में सारे ही अल्फाबेट्स अलग एंडिंग लेटर्स के साथ खत्म हो रहे हैं। अगर आपके यहाँ पर एंडिंग लेटर सेम हो रहा है तो आप वहाँ बता सकते हैं कि आपके ऐसे कितने नेम हैं। ओके, तो आइए आगे चलते हैं। Write the letter that are not starting letter of any name. ऐसे लेटर्स को लिखना है जिससे कोई भी नाम नहीं शुरू हुआ है। जैसे कि मैंने यहाँ लिख सकते हैं वाई हो गया, ठीक है, जेड हो गया, एक्स हो गया, इनसे मोस्टली नाम कम रहते हैं हमारे, है ना। आइए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, नेक्स्ट एक्सरसाइज को करते हैं। Question number 4, Teji and Jojo are making numbers using these cards, है ना। तेजी और जोजो क्या कर रहे हैं, यहाँ पर आपको कुछ नंबर कार्ड्स देख, देख सकते हैं आप। जैसे 1 लिखा है, 4 लिखा है, ठीक है, 7 लिखा है, 2 लिखा है, 5 लिखा है, 8 लिखा है, 3 लिखा है, 6 लिखा है, 9 लिखा है, 40, 30, 20, 10, 14, 17, 11, ठीक है, 15, 18, 12, 13, 16, 19, ठीक है, 90, 80, 70, 60, 50। यहाँ पर आपने कुछ नंबर कार्ड्स को देखा। अब आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपको उनका आंसर करना है। Teji make, Teji makes her roll number 43 like this, है ना। उसने 43 कैसे बनाया, 40 का 4 का 40 लिया और 3 का 3 लिया। अब इसमें अगर हम काउंट करें तो 5 लेटर यहाँ है और 5 लेटर यहाँ है, तो टोटल 43 में कितने लेटर्स आ रहे हैं, 10 लेटर्स आ रहे हैं, ठीक है। Jojo makes his roll number 17, Jojo का रोल नंबर 17 है तो उसके नेम में कितने लेटर्स आ रहे हैं, आइए काउंट करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो जोजो के में 9 लेटर्स आ रहे हैं, उसके रोल नंबर में 9 लेटर्स आ रहे हैं। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आया होगा। आइए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Write your roll number using number card as shown above. Number cards are given at the end of the book. ठीक है, my roll number is, जैसे कि अब आपको क्या करना है, आपका रोल नंबर क्या है, मान लो मेरा रोल नंबर है 5, ठीक है, तो 5 को मैं कैसे लिखूंगा, F I V E 5। It number name है, इसके नंबर नेम में कितने लेटर्स हैं, 4 लेटर है, मैं 4 लिखूंगा। मान लो मेरा नंबर 40 होता तो मैं 40 लिखता, 40 में कितने होते उतने काउंट करके लिखते, ठीक है ना। तो आपको अपना रोल नंबर लिखना है यहाँ पर और उसमें कितने लेटर्स आते हैं वो यहाँ पर लिखना है। Next question, write some numbers and their number name in your notebook. How many letters does each have. आपको कुछ नंबर नेम्स लिखने हैं, जैसे कि आपने लिखा 45, ठीक है, 10, 11, ठीक है, अब क्या करना है, how many letter does each have, इसमें लेटर्स काउंट करने हैं। तो इधर फाइव, इधर फाइव, इधर टेन हो गया, इधर थ्री हो गया, इधर सिक्स हो गया। इस तरीके से एक नंबर नेम और उसमें कितने लेटर्स आ रहे हैं वो आपको बताना है। Let us think. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Teji and Jojo made the number 56। 56 उन्होंने नंबर बनाया, इट हैज 8 लेटर, है ना। उसमें अगर देखें तो 5 और 3, यहाँ पर 5 है, यहाँ पर 3 है, तो टोटल 8 लेटर्स हो गए। राइट अदर ने नंबर्स बिटवीन 1 से लेकर 99 दैट हैव 8 लेटर्स। ओके, अब आपको जैसे कि 8 लेटर्स वाला लिखना है और 1 से लेकर 99 के बीच में ऐसे कौन से नंबर हैं जिनमें 8 लेटर्स आते हैं। एक आपके लिए इन्होंने करके दिया है, F O R T Y, 5 यहाँ पर आ रहे हैं और 3 यहाँ पर आ रहे हैं, है ना। तो इसमें 8 लेटर्स आ रहे हैं। और आप बताइए और किस में आता है, ठीक है। तो जैसे कि 60, S I X T Y, 62 हो गया, है ना। इसमें भी कितने आ रहे हैं, 8 आ रहे हैं, ठीक है। और जैसे कि और क्या होगा, 50, F I F T Y, 52 हो गया, ठीक है, 62 हो गया, 52 हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं इसको। ये तीन आपके लिए हैं और आप इनके आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। जो और आपको नहीं भी आता है तो भी आप बताइए, तो मैं उनके आंसर्स फिर आपको दोबारा बताऊंगा। नेक्स्ट चलते हैं हम। राइट द नंबर्स बिटवीन 1 से लेके 99, 1 से लेके 99 के बीच में आपको नंबर लिखना है यहाँ पर, 1 से लेके 99 के बीच में, that have the longest name, जिस, जिसका सबसे लंबा नेम हो, है ना, उसमें सबसे ज्यादा लेटर्स आ रहे हो। जैसे 88 देखें, E I G H T Y, 88, E I G H T, 88, E I G H T, ठीक है, 88। तो इसमें कितने आ रहे हैं, E I G H T Y, 1 2 3 4 5 6, और एक यहाँ कितने आ रहे हैं, 5 आ रहे हैं, तो टोटल 11 आ रहे हैं। तो इस तरीके से जिसमें ज़्यादा लेटर्स आ रहे हैं, लॉन्गेस्ट नेम वाले आपको यहाँ पर लिखने हैं। Find out my number has 2 words, मेरे नाम में 2 वर्ड्स हैं, 1 और 2। द फर्स्ट वर्ड है 6 लेटर, फर्स्ट वर्ड जो है उसमें 6 लेटर्स हैं, ठीक है। The second word has 5 letters, second में 5 लेटर्स हैं। I am very near to 100, और मैं 100 के बहुत आसपास हूँ। Who am I?
तो ये आपको सोचना है। जैसे कि 90 N I N T Y, 90 first में हमारे कितने आ रहे हैं, 6 आ रहे हैं, ठीक है, 6 लेटर होने चाहिए। फर्स्ट में आपके कितने लेटर होने चाहिए, 6 लेटर होने चाहिए, ठीक है। तो अब 80 में देखिए E I G H T Y, तो 80 और एफ आई वी ई 5 में वो हो जाएंगे, 4 आ जाएंगे, 5 वाला चाहिए आपको, नेक्स्ट में 5 लेटर्स होने चाहिए, है ना। तो S E V E N 7, तो क्या आंसर आ गया आपका 87, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया 87। क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि उसमें दो वर्ड्स हैं, फर्स्ट में 6 लेटर हैं तो 6 लेटर हो गया, और सेवन सेकेंड वर्ड में 5 लेटर्स हैं तो 7 में 5 हो गया। तो इस तरीके से इसका आंसर हो गया 87। Next question, my friend and I are the numbers from 63 से 78। मेरे और मेरे फ्रेंड के पास 63 से 78 के बीच में नंबर है। My number name is the smallest among all of them, who am I. सबसे कम मेरे में है, तो क्या होगा मेरा 70, S E V N T Y, ठीक है, 70 होगा। इससे छोटा है तो आप बताइए, ठीक है। इसमें 70 में कितने हैं, 5 6 7, 7 हैं। इससे छोटा अगर कोई आप बता सकते हैं तो 64 में भी S I X T Y 5 और एफ ओ you are, ठीक है, 5 और 4 9 हो रहा है, तो 70 हमारा स्मॉलेस्ट रहेगा। इसका आंसर हो गया हमारा 70, ठीक है, इसका आंसर हो गया 70, इसका आंसर हो गया हमारा 87, ठीक है। Make similar puzzles of your own in your notebook and ask your classmate. जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक बहुत लंबा नाम लिखा है, वेंकटरम सिम्हाराजा जोवारपेटा, है ना, is the place in India. ये एक जगह का नाम है इंडिया में विद the longest name. इसमें ये सबसे लॉन्गेस्ट नेम की प्लेस है हमारे इंडिया में। It is located Andhra Pradesh, Andhra Pradesh में ये जगह है और close to the border of Tamil Nadu के बॉर्डर के आसपास है। तो आपका काम है इस वर्ड में कितने लेटर्स आ रहे हैं, कितने लेटर आ रहे हैं वो आपको काउंट करके बताना है, लेटर्स काउंट करने हैं, ओके। और कमेंट में बताइए, जो सबसे पहले बताएगा उसको मैं लाइक करूंगा उसके कमेंट को। Next question, IB in Orissa and OD in Gujarat are the places in India with the shortest name. ये भी आईबी करके एक जगह है, इब, ठीक है, ये एक जगह का नाम है जो कि उड़ीसा में है, और ओड, ओडी करके ओड, ये गुजरात में है, जिसमें कि ये शॉर्टेस्ट नेम है, बस दो दो लेटर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो ये नेम्स हैं हैविंग शॉर्टेस्ट नेम।
और ये है लॉन्गेस्ट नेम प्लेस है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Teji and Jojo have some picture cards, Teji has put these into two groups like this. जैसे तेजी और जोजो के पास कुछ पिक्चर्स थे, उसने दो ग्रुप बनाए। यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ ये कुछ मुझे लग रहा है ड्रोन टाइप का ड्रोन है, ये एरोप्लेन है, ये मोबाइल है, ये काइट है, ये बुक है, ये बल्ब है, ये रैट है, फिश है, ये आपकी फ्लाई है और ये आपकी बर्ड है, है ना। तो ये हमने दो ग्रुप्स देखे। She has grouped the card into those eat, those that eat food and those that do not eat food, ठीक है। उसने दो ग्रुप बनाए जो कि खाना खाते हैं और जो नहीं खाते हैं। Jojo has arranged the same card differently. तो इसमें यहाँ पर रेट आ रहा है, यहाँ पर बर्ड आ रही है, ठीक है, और ये यहाँ पर बुक आ रही है, ठीक है, यहाँ ड्रोन आ रहा है, यहाँ एरोप्लेन आ रहा है। तो ये गलत है, आपको इस तरीके से अरेंज करना है। जो खाना खाते हैं उनको एक ग्रुप में, जैसे रेट एक ग्रुप में आएगी, रेट एक ग्रुप में आ जाएगा, फिश आ जाएगी एक ग्रुप में और फ्लाई आ जाएगी, ठीक है, ये तीनों और बर्ड आ जाएगी आपकी। ये चार का एक ग्रुप बनेगा। बाकी आपके नॉन लिविंग थिंग्स हैं जो खाना नहीं खाते, एक दो तीन चार, बाकी सब आपके एक ग्रुप में आ जाएंगे। What is common in each of the group Jojo has made, ठीक है, जोजो ने जो ग्रुप बनाया है इन दोनों में क्या कॉमन है? ये तेजी ने बनाया, ये जोजो ने बनाया, इनमें आपको क्या कॉमन दिखा रहा है, आपको वो उसको फाइंड आउट करना है। Given below are the pictures of some household objects. ये आपके कुछ household object, household objects मतलब जो ऑब्जेक्ट्स घर पे यूज होते हैं हमारे, उनकी कुछ पिक्चर्स हैं। जैसे टीवी हो गया, चेयर हो गया, लैंप हो गया, बेड हो गया, blanket, pillow, fan and clock. अभी आपको यहाँ पूछा गया है write the name of the above object in the two groups given below. जैसे थिंग्स that need electricity, इसमें से कौन सी ऐसी चीजें हैं जो जिनको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, जैसे टीवी हो गया, फैन हो गया, लैंप हो गया, ठीक है, और things that do not require electricity, जैसे चेयर को कोई इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत नहीं होती है, बेड को कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं चाहिए, क्लॉक को नहीं चाहिए, पिलो को नहीं चाहिए और ब्लैंकेट, ठीक है। तो ये हमारे ग्रुप्स हो गए। नेक्स्ट आता है group the object given above differently, write them down in the space below. अब आपको इसको एक दूसरे तरीके से भी ग्रुप करना है, ये आपके लिए है ना, ये आप करिए और नहीं आता तो आप पूछ लीजिए। Next question, let us do hair styles हैं यहाँ पर। Mala is going to school, her mother has combed her hairs. ठीक है, जब आप स्कूल जाते हैं तो आपकी मम्मी या आप खुद से अपने हेयर्स को क्या करते हैं, कॉम करते हैं। Mala has two ponytails. माला की यहाँ पर आपको दो पॉनीटेल्स दिख रही हैं, उसकी मम्मा ने दो पॉनीटेल्स उसकी बनाई है। Look at the childrens in your class. आप अपनी क्लास में देखिए बच्चों के हेयर स्टाइल कैसे डिफरेंट डिफरेंट हेयर स्टाइल्स हैं। All the childrens comb their hair in different way, look and write down. Hair styles हो गई, जैसे ये हो गया, ये different hair, number of childrens. जैसे एक सिंगल पॉनीटेल आपकी क्लास में कितने बच्चे, अ, करके आते हैं, जैसे सपोज करिए आठ बच्चे आते हैं, ऐसे दो पौने दो, अ, चोटी में दस बच्चे आते हैं। इस टाइप के बाल मान लो छः बच्चों के हैं, इस टाइप के बाल मान लो पाँच बच्चों के हैं, इस टाइप के बाल मान लो फिफ्टीन बच्चों के हैं, और इस टाइप के बाल आपकी क्लास में सपोज करें एट बच्चों के हैं। तो आप ये नंबर ऑफ चिल्ड्रंस इनको एक बार ऐड करके भी यहाँ पर मुझे बताइए। तो यहाँ पर आपका चैप्टर खत्म हो गया है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई और डाउट है या कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे इस वीडियो का जो कमेंट सेक्शन है उसमें कमेंट करके बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you and have a wonderful day. Bye bye.